आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में जहां पर आज हम देखेंगे प्रैक्टिकल नाइन फॉर दू लेबोर्टर मेनिल अफ दे सब्जेक्ट सिस्टम प्लीज इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकम पर प्रेस कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए और वीडियो अच्छा लागे तो कमेंट भी कर दीजिए यह हैं सेंपल फाइल फॉर देजी सिवागर फॉर इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट तो आज स शेचेच आप करने बाहे हैं तो लागे का इस चे कॉझनल वेख तो आज का प्रेक्टिकम जाते हैं तो ब्रटिकल निजिए और चेक वाट की सिगर फॉर चाली घर चलो में signal causal है कि नहीं कौन causal है वहां मैं find करना है with the help of MATLAB तो MATLAB कैसे install करना है वो आपको नहीं पता है तो info button पर जाएं वहां पर latest version MATLAB का आपको कैसे install करना है वो आपको उसका वीडियो एक में मिल जाएं और कोई ऐसा है कि मुझे install नहीं करना है मुझे direct online ही MATLAB access करना है तो उसका भी एक वीडियो बना है कि मैं MATLAB कैसे online access करता हूं without installing MATLAB तो उसका भी एक वीडियो बना है तो उस वीडियो पिक जाएं इन्फोबटर में जाएं महाँ पर क्लिक किजिए वीडियो देख लिजिए और फिल ये प्रोग्राम आप रन कर सकते हूं तो कॉसल सिक्नल a signal is said to be causal if its output depends only on the present and past value of input and does not depend on the future value this is the example for causal signal like y of n is equal to x of n plus x of n minus one non causal signal a signal is said to be non causal if its output not only depends on present and past input but also on future inputs like x of n y of n is equal to x of n plus x of n minus 1 plus x of n plus 1 तो चलो ये किस तरह से मेटल में रंग कर सकते हूं उसको मेटल में देखेंगे तो पहले हम जाते हैं मैटलब पर वहां पर पहले लिख दिया clear क्लियर किसलिए और clear workspace आज मैं CLC किसलिए और clear command window अब मैं define करता हूं system system function y of t and t then small t then x of t comma k and k ये क्यार करता है shortcut for creating symbolic variable and function function अब मैं start करता हूं x of t से x of t equal to t ये मने कर दिया function of t आज मैं आज मैं वायबल ले रहा हूं k equal to minus 1 तो ये मुझे लूप लेना इसलिए मैं यहां वायनस कर लिया वेर ये बले कर दिया दिया वायनस कर दिया k2 k x of t plus k okay तो t plus क्या हो गया एक क्या हो गया एक क्या हो गया फंक्शन ऐक क्या हो गया एक क्या हो अब क्या हो गया तो إफ k 0 0 1001 any condition over if condition then signal is causal okay signal is causal so if condition is true then displaying this statement as signal is uncausal else condition is true then this thing result or statement and end function end stop execution of condition let's see whether this program is correct or not with the help of this run button okay so signal is causal यहां पर के क्यों लिए माइनस वन निकल आया अब अगर मैं यहां पर के पोजटिव लेता हो तो क्या होगा यह नॉन पर देख लेते हैं signal is non-causal so that is verified तो बस यही है रिजल्ट यही है रिजल्ट यह सब्सक्रा के डोकुमेंटेशन में आप पली है यह कोडिंग जुमिन आपको दिखाया अभी और इस signal is causal or not causal so we can check causal or non-causal signals with the help of MATLAB thank you